हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आज आपकी सामाजिक विज्ञान की दूसरी ऑनलाइन क्लास है और जो अपन ने भारतीय संविधान पढ़ रहे थे उसका अपन आगे पढ़ेंगे। तो अपन पढ़ेंगे यहाँ से अब आगे। लोकतंत्र में संविधान का एक महत्वपूर्ण काम यह होता है कि कोई भी ताकतवर समूह किसी दूसरे या कम ताकतवर समूह के लोगों के खिलाफ अपनी ताकत का इस्तेमाल न करे। तो संविधान में, संविधान का एक काम ये भी होता है कि भाई जो ताकतवर लोग हैं, यानी जो ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा संख्या में, वो कम ताकतवर लोग और कम मात्रा के समूह का के खिलाफ अपनी ताकत अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल ना कर लें। आपको एक ये कहानी पढ़ाई गई, उसमें आपको ये समझाया गया कि कैसे देखो गलत अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया जा सकता है। खेलों की घंटी शुरू होने वाली है, खेल घंटा शुरू होने वाला है। तो लड़के कहते हैं कि हम क्रिकेट खेलेंगे, लड़कियाँ कहती हैं नहीं चलो आज बास्केटबॉल खेलते हैं, ठीक है। तो दोनों में लड़ाई हो जाती है। तो शिक्षक जो टीचर होता है वो बोलता है कि दोनों पक्षों को हाथ उठाकर अपनी राय बताने के लिए कहते हैं, जिसके ज़्यादा हाथ उठे वही काम होगा। अब यह तो होना ही था, लड़कों की संख्या कक्षा में ज़्यादा है और लड़के जीत जाते हैं, यानी लड़कों की संख्या ज़्यादा है तो लड़के ज़्यादा हाथ ऊपर खड़े कर पाते हैं, लड़कियां कम है तो हाथ कम खड़े होते हैं। तो लड़के अपनी ज़्यादा संख्या होने के कारण अपनी ताकत का गलत उपयोग करके अपनी बात मनवा लेते हैं और लड़कियां कहती हैं हमें सदा ही वही करना पड़ता है जो लड़के चाहते हैं क्योंकि उनकी संख्या ज़्यादा है। तो ये हो गया कि इस तरीके से उन्होंने अपनी ताकत का ज़्यादा समूह समूह जो ताकतवर था लड़कों का, उन्होंने अपनी ताकत का दुरुपयोग कर लिया। तो संविधान में ऐसा ना हो, मतलब हमारे देश में ऐसा ना हो, संविधान इस बात की ध्यान रखता है कि कोई भी अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल ना करे। इस तरह के अस्वस्थ हालात लोकतांत्रिक समाज में भी पैदा हो सकते हैं। जैसा इन लड़कों ने किया वैसा हमारे देश में भी कुछ अगर ताकतवर लोग हैं तो ऐसा कर सकते हैं, जहां बहुमत वाला गुट लगातार ऐसे फैसले लागू करता रहता है जिनमें अल्पसंख्यकों की सहमति नहीं होती और उनका नुकसान होता है। या जहाँ पे जैसे एक, जैसे मान लो एक समाज के लोग ज़्यादा हैं तो वही अपना नेता चुनेंगे, वही जिताएंगे, वो उनके काम करेगा। तो जो अल्पसंख्यक यानी जो कम मात्रा में है उनकी बात नहीं हो पाएगी। जैसा कि इस चित्रपट चित्रकथा पट से पता चलता है, बहुमत की निर निरंकुशता का खतरा हर समाज में बना रहता है कि बहुमत निरंकुश हो जाए उस पर कोई रोकथाम ना लगा पाए। संविधान में दिए गए नियमों में इस बात का ख्याल रखा जा रखा जाता है कि अल्पसंख्यकों को किसी भी किसी ऐसी चीज़ से वंचित न किया जाए जो बहुसंख्यकों के लिए सामान्य रूप से उपलब्ध है। तो ऐसा नहीं कि अगर कोई अल्प बहुसंख्यकों ने नेता चुन लिया और वो उन्हीं का काम करेगा, उन्हीं को चीज़ें देगा, अल्पसंख्यकों को कोई चीज़ नहीं देगा। तो संविधान उनको ऐसा करने से रोकता है और कहता है कि सभी के लिए आपको बराबर काम करना है, सभी के लिए चीज़ें बराबर उपलब्ध होनी चाहिए। अल्पसंख्यकों पर बहुसंख्यकों को इस निर निरंकुशता या दबे दबदबे पर प्रतिबंध लगाना भी संविधान का एक महत्वपूर्ण कार्य है। संविधान ऐसा करता है कि कोई लोग अगर अत्यधिक मात्रा में तो अपना सत्ता का, अपने सत्ता का दुरुपयोग ना कर पाएँ। यह दबदबा एक समुदाय द्वारा दूसरे समुदाय के ऊपर भी हो सकता है, जिसे अंतर सामुदायिक वर्चस्व कहते हैं। जब एक समुदाय दूसरे समुदाय पे मात्रा में अधिक होने के कारण अपना दबदबा हावी हो जाए तो उसे अंतर सामुदायिक वर्चस्व कहते हैं, या फिर समुदाय के भीतर भी कुछ लोग दूसरों को दबा सकते हैं। समुदाय में भी गुट बन जाते हैं, ये गुट दूसरे गुट को दबा सकता है, इसको इंट्रा कम्युनिटी यानी अंत सामुदायिक वर्चस्व भी कहते हैं। संविधान क्यों होना चाहिए? इसका तीसरा महत्वपूर्ण कारण यह है कि जब हम खुद को अपने आप से बचा सकें। यह बात सुनने में ज़रा अजीब लगती है, असल में इसका मतलब है कि कई बार हम किसी मुद्दे पर बहुत तीखे ढंग से सोचने लगते हैं। ऐसे विचार हमारे व्यापक हितों के लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। संविधान हमें ऐसी भावनाओं से बचने में मदद करता है। इसे समझने के लिए नीचे चित्रपट को देखिए। यानी संविधान कई बार हमको खुद को गलत करने से भी बचा लेता है, जिससे अपन अपने आप का नुकसान नहीं कर सक करते। यानी संविधान खुद को अपने आप से, अपने द्वारा किए गए गलत कार्यों से भी बचाता है। कैसे? तो देखो अपन उदाहरण पढ़ते हैं। शबनम दुविधा में है, उसे कुछ तय करना है। कल की परीक्षा के लिए मुझे दो अध्याय पढ़ने हैं। शबनम सोच रही है कि मुझे दो पार्ट पढ़ने हैं परीक्षा के लिए, लेकिन इस समय तो मेरा पसंदीदा टीवी कार्यक्रम आ रहा है। अब टीवी पे फेवरेट नाटक भी आ रहा है। मैं इसे देखे बिना नहीं रह सकती। अगर मैं ऐसा करती हूँ तो मैं दोनों अध्याय नहीं पढ़ पाऊँगी। ठीक है, तो मैं टीवी देखना चाहती हूँ और अगर मैं टीवी देखूँगी तो चैप्टर नहीं पढ़ पाऊँगी। शबनम के पेरेंट्स पूछते, शबनम तुम परेशान लग रही हो, क्या बात है? तो शबनम कहती है, मुझे ये टीवी कार्यक्रम देखना है, लेकिन कल मेरी परीक्षा है। अगर आप लोग टीवी देखेंगे तो मेरा भी टीवी देखने का मन करेगा। मुझे एक बात सूझ रही है कि आज आप, आज रात को कोई भी टीवी ना देखें तो शायद मेरी भी मन नहीं ललचाएगा। यानी आप भी टीवी नहीं देखोगे तो मैं भी नहीं देखूँगी और अपनी पढ़ाई कर लूँगी। तो ऐसा कर लेती है, कोई टीवी नहीं देखता और शबनम पढ़ाई कर लेती है। तो अगले दिन पेपर देखती है तो पेपर में उसे उन्हीं दो चैप्टरों के सवाल मिलते हैं जो उसने टीवी को ना देख कर पढ़ा था। और वो सोचती है, अच्छा हुआ मैंने कल टेलीविज़न नहीं देखा, उन आखिरी दो अध्यायों में तो इतने सारे सवाल आए। तो यानी उसने खुद को क्या किया, एक नियम था वो मान लिया कि खुद का अगर नियम बना दिया कि टीवी बंद कर देंगे और कोई नहीं देखेगा, तो खुद के लिए एक अच्छा निर्णय ले लिया जिससे खुद ही का फ़ायदा हुआ। तो संविधान हमें गलत कार्य करने से रोकता है। जैसे मान लो अपन, मुझे पैसा चाहिए तो मैं सोचूं कि मैं किसी के चोरी कर लूं, किसी के डाकू डाका मार लूं, लूट लूं, तो संविधान के इस कारण मेरे दिमाग में क्या आएगा कि ऐसा मैं करूंगा तो मुझे पुलिस पकड़ लेगी। ठीक है, अभी कुछ पल के लिए तो मेरा अच्छा हो जाएगा, मुझे पैसा मिल जाएगा, लेकिन लंबे टाइम के लिए मुझे जेल भी हो सकती है। तो इस तरीके के नियमों के तहत संविधान हमें कुछ गलत करने से रोकता है।
संविधान हमें ऐसे फैसले लेने से भी रोकता है जिनसे उन बड़े सिद्धांतों को ठेस पहुँच सकती है जिनमें देश को आस्था रखता है, यानी ऐसा कुछ काम ना करे जिससे देश के सिद्धांतों को आस्था को ठेस पहुँचे। उदाहरण तौर पर हो सकता है कि लोकतंत्र को मानने वाले अधिकांश लोग गंभीरता से महसूस करने लगे कि दलगत राजनीति यानी पार्टी पॉलिटिक्स बहुत विकृत हो चुकी है, इसलिए अब इन चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए किसी तानाशाह के ही शासन सौंप देना चाहिए या फौजी शासन को फौजी शासन हो जाना चाहिए। जैसे कि मान लो कि इन्होंने दिया कि जैसे मान लो हमारे देश में राजनीतिक पार्टियाँ इतनी गंदी राजनीति करने लगे कि बहुत आपको लोगों के लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाए, देश में बहुत दंगे फसा फसाद होने लगे या फिर लोगों के अधिकारों का थोड़ा बहुत हनन होने लगे, ठीक है। तो लोग क्या सोचें कि यार चलो ये तो पार्टियाँ हैं, राजनीतिक पार्टियाँ हैं, इसका सिस्टम ही ख़त्म करते हैं, काहे का लोकतंत्र, अपन को तो एक राजा चाहिए जो मजबूती से डिसीजन ले और इन ये राजनीतिक पार्टियाँ जो अत्याचार कर रही हैं उनको उखाड़ के फेंके। तो ये आपका एक पल के लिए तो सही है, लेकिन आगे जाके वो राजा आपकी कितनी बुरी हालत कर सकता है, क्योंकि आपने पूरा सत्ता उसके हाथ में दे दिया, आपके हाथ में कोई अधिकार रहा ही नहीं। तो ऐसा करने से संविधान आपको क्या करता है, रोकता है। इस भावना में बहकर लोग कुछ लोग बदवा इस बात को महसूस नहीं कर पाएँगे कि लंबे दौर में तानाशाही शासन उनके सारे हितों को तहस नहस कर सकती है। एक अच्छा संविधान देश की बुनियादी संरचना को इस तरह से उन्माद से बचाता है। एक संविधान में ऐसा भी होता है कि आप संविधान की इस प्रक्रिया को बदल ही नहीं सकते कि राजनीतिक पार्टियों से तानाशाह नहीं ला सकते, संविधान इस चीज़ को रोकता है। यह ऐसे प्रावधानों को आसानी से पलटने नहीं देता जिनके जरिए नागरिकों को अधिकारों का आश्वासन मिलता है और उनकी स्वतंत्रता की रक्षा होती है। और संविधान ऐसा करके नागरिकों की नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करता है और उन्हें आश्वासन देता है कि आप हमेशा स्वतंत्र रहेंगे, आपके अधिकारों का कोई खनन हनन नहीं करेगा। इस चर्चा में आप समझ जाएँगे कि संविधान किसी भी लोकतांत्रिक समाज में कितनी महत्वपूर्ण समझ पाए जाएँगे कि संविधान किसी भी लोकतांत्रिक समाज में कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो लोकतंत्र बचाने के लिए संविधान का अच्छा मजबूत संविधान का होना बहुत ज़रूरी है। अब आगे बढ़ते हैं भारतीय संविधान के कुछ मुख्य लक्षण यानी मुख्य बिंदु। बीसवीं सदी तक आते आते भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन कई दशक पुराना हो चुका था। बीसवीं सदी तक आते आते भारत जो अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहा था वो आंदोलन बहुत लंबा हो चुका था, बहुत उच्च स्तर पर पहुँच चुका था। स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान राष्ट्रवादियों ने इस बात पर काफ़ी विचार किया था कि स्वतंत्र भारत किस तरह का होना चाहिए। और जब देश को आज़ादी दिलाने वाले लोग ये सोचते थे कि भाई जब हमें कोई एक दिन अंतकाल आज़ादी मिल जाएगी तब भारत कैसा होगा, ये सोचते थे वो किस तरीके से भारत को आगे बनाया जाएगा। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत उन्हें जिन नियमों को मानना पड़ता था वे उन्हें खुद नहीं वे उन्होंने खुद नहीं बनाए थे। औपनिवेशक राज्य के लंबे अत्याचारी शासन ने भारतीयों के सामने इतना जरूर स्पष्ट कर दिया था कि स्वतंत्र भारत को एक लोकतांत्रिक देश होना चाहिए। तो जो अत्याचार अंग्रेजों ने किए थे भारतीयों पे, जिसमें उनको खुद के नियम नहीं अंग्रेजों के नियम मानने पड़ते थे, उससे एक बात तो उनके माइंड में क्लियर हो गई थी कि भारत कैसा होना चाहिए, आने वाला भारत आज़ाद भारत लोकतांत्रिक होना चाहिए, यानी इसमें प्रत्येक नागरिक को समान माना जाएगा और सभी को सरकार में हिस्सेदारी का अधिकार होगा, यानी सभी बराबर होंगे, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा जैसे अंग्रेज भेदभाव करते थे, और सरकार बनाने में लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। इसके बाद यह तय करना था कि भारत में लोकतांत्रिक सरकार का गठन कैसे किया जाए और कैसे कामकाज के नियम क्या हों, उसके कामकाज के नियम, यानी सरकार कैसे बनाई जाए और सरकार काम करेगी तो उसके लिए कुछ नियम बनाए जाएंगे, वो नियम क्या होंगे। यह काम किसी एक आदमी के वश का नहीं था, इसमें लगभग 300 लोगों ने योगदान दिया। एक संविधान सभा बनाई गई जिसमें 300 लोग अलग-अलग वर्ग के, अलग-अलग श्रेणी के, अलग-अलग पढ़े लिखे गांवों के, शहरों के, अलग-अलग देश के कोनों से 300 लोगों को इकट्ठा किया गया, विद्वान लोगों को जिनको बहुत ज्ञान हो, और 1946 में गठित की गई संविधान सभा के ये सदस्य थे। इन्होंने अगले तीन साल तक बारी-बारी बैठकें करते रहे और बैठकें करके चर्चा करके तीन साल में देश का संविधान तैयार किया। आगे के हिस्सों में भारतीय संविधान के कुछ मुख्य आयामों का उल्लेख किया गया है। इन बातों को पढ़ते हुए विविधता, एकता, सामाजिक, आर्थिक सुधार और प्रतिनिधित्व के संबंधित उपरोक्त चिंताओं को लगातार ध्यान में रखिए जिन्हें, जिनसे दस्तावेज को लिखने में वाले जूझ रहे थे। तो जो संविधान लिखने वाले थे, जब वो संविधान लिख रहे थे उनके माइंड में बहुत डाउट थे, बहुत परेशानी आई। क्यों? क्योंकि हमारा देश विविधता से भरा हुआ है, अलग-अलग जाति, अलग-अलग कल्चर, संस्कृति के लोग रहते हैं, अलग-अलग वर्ग के गरीब अमीर सब लोग हैं। तो ऐसा संविधान जो सबके लिए अच्छा हो, सबका भला करे, ऐसा संविधान बनाने के लिए बहुत टाइम, बहुत सोच विचार की ज़रूरत थी। और ऐसा संविधान जो इनकी विविधताओं को, इनकी अलग-अलग चीज़ों को सम्मान भी करे और देश को एक भी बनाए। इसे समझने की कोशिश कीजिए। आप जब ये अपन अपन कुछ की महत्वपूर्ण बिंदु संविधान के पढ़ेंगे जिसमें कैसे सब विविधता को, एकता को, सामाजिक, आर्थिक और प्रतिनिधित्व को दर्शाया गया है, आप उसको पढ़ेंगे तब आप महसूस करेंगे। इसे समझने की कोशिश कीजिए कि उन्होंने स्वतंत्र भारत को एक शक्तिशाली लोकतांत्रिक समाज बनाने के उद्देश्य को पूरा करने के लिए इन चिंताओं को किस तरीके से हल किया, कैसे ये सारी विविधता बनाए रखना, एकता बनाए रखना, सामाजिक आर्थिक सुधार करना या लोगों का प्रतिनिधित्व रखना, कैसे इन महत्वपूर्ण बिंदुओं से दूर ये प्रॉब्लम्स दूर की। ठीक है, तो पहली प्रॉब्लम है हमारी संघवाद। संघवाद यानी फेडरलिज्म। ठीक है, संघवाद पहला बिंदु है हमारे संविधान का, पहला महत्वपूर्ण पहला फीचर गुण क्या है कि हमारा संविधान कैसा हो, संघवाद फेडरलिज्म है। इसका मतलब है कि देश में एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें का होना। हमारे देश में सरकार एक स्तर पे नहीं, तीन स्तर पे है। एक केंद्रीय स्तर पे राज, केंद्र सरकार, राज्य स्तर पे राज्य सरकार, और उसके बाद में पंचायती, गांवों की स्तर पे पंचायती राज। हमारे देश में राज्य स्तर पर भी सरकारें हैं और केंद्र स्तर पर भी। पंचायती राज व्यवस्था शासन का तीसरा स्तर है, तीसरी सरकार है, जिसके बारे में आपने कक्षा छः में अच्छे से पढ़ चुके हैं। कक्षा सात में आपने राज्य सरकारों के कामकाज के बारे में पढ़ा है, इस साल अपन केंद्र सरकार के बारे में पढ़ेंगे।
भारत में इतने सारे समुदायों की उपस्थिति का सीधा मतलब है कि यहाँ शासन की एक ऐसी व्यवस्था विकसित करनी होगी जिसमें राजधानी दिल्ली में बैठे मुट्ठी भर लोग पूरे देश का फैसला न लेने का लगे, न लेने लगे। यानी कि हमारा केंद्र सरकार दिल्ली में जो कुछ लोग हैं वो पूरे भारत पर शासन नहीं कर सकते, भारत की देखभाल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि भारत काफ़ी बड़ा है, यहाँ पे बहुत विविधता है, अलग-अलग तरह की जाति, समाज, वर्ग के लोग रहते हैं। इसलिए सत्ता जो है वो बटी हुई होनी चाहिए। कुछ ऐसे लोग जो केंद्र में हों और कुछ ऐसे लोग जो अलग-अलग राज्य में जाकर वहाँ लोगों की देखभाल करें, वहाँ के लोगों के लिए नियम बनाए, कानून बनाए, तो राज्य सरकार उसके लिए बनाई गई। और फिर राज्य सरकार भी पूरे बड़े राज्य में ध्यान नहीं रख सकती, तो उसके लिए गाँव के स्तर पर पंचायती राज बनाया गया। तो यानी सत्ता का संघवाद हो गया। संघवाद मतलब अलग-अलग हिस्सों में बट गई। तो उससे क्या होगा कि लोगों की देखभाल अच्छे से की जा सकेगी और लोगों की बातों को अच्छे से सुना जा सकेगा। इसीलिए प्रांतीय स्तर पर भी सरकार की व्यवस्था की गई ताकि इलाकों में हिसाब से अलग फैसले लिए जा सकें। यानी अलग-अलग प्रांतों में पंचायती राज जो होती है, जो अलग-अलग अपने हिसाब से अपने इलाकों का फैसला ले सके। भारत के सभी राज्यों को कुछ मुद्दों पर फैसले लेने का स्वायत्त अधिकार है। राष्ट्रीय महत्व के सवालों पर सभी राज्यों को केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए कानूनों का मानना पड़ता है। यानी कि जो फैसले लोगों के लिए हैं वो राज्य सरकार ले सकती है, जो देश के लिए फैसले हैं वो राज्य सरकारों को केंद्र सरकार के हिसाब से काम करना पड़ेगा। ठीक है, तो यानी कि मतलब कुछ सत्ता किसके हाथ में? केंद्र के हाथ में, और कुछ किसके हाथ में? राज्य सरकारों के हाथ में। कार्य क्षेत्र की स्पष्टता के लिए संविधान में कुछ सूचियां दी गई, तीन सूचियां दी गई है जिसमें अलग-अलग मुद्दे दिए गए हैं। केंद्र की सूची है जिसमें केंद्र जिन मुद्दों पे केंद्र काम करेगी, राज्य की सूची है जिसमें राज्य काम करेगी, और एक ऐसी सूची है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर काम करेंगे। कौ, कौन से स्तर पर कौन सरकार किन मुद्दों पर कानून बना सकती है, ये सूची मैंने आपको भी बता दी। इन साथ इसके साथ संविधान यह तय भी तय करता है कि प्रत्येक स्तर की सरकार अपने कार्यों के लिए पैसे का इंतजाम कहाँ से कर सकती है। यानी कौन सा, जैसे टैक्स का कौन सा हिस्सा केंद्र के पास जाएगा, टैक्स का कौन सा हिस्सा राज्य के पास जाएगा, कौन सा पैसा केंद्र सरकार लेगी और कौन सा पैसा राज्य सरकार लेगी ताकि वो जनता के लिए खर्च कर सके। ये सब भी संविधान में बताया गया है। संघवाद के अंतर्गत राज्य केवल केंद्रीय सरकार के प्रतिनिधि नहीं होते, उन्हें भी संविधान से ही अपनी ताकत और अधिकार मिलते हैं। तो राज्य सरकार है वो केंद्र सरकार के इशारों पे नहीं नाचती, उनको जो अधिकार और ताकत है वो संविधान प्रोवाइड करता है। भारत के सभी लोग इन सभी स्तरों की सरकारों द्वारा बनाए गए कानूनों और नीतियों के अंतर्गत आते हैं और भारत के सभी लोगों को तीनों सरकारों द्वारा बनाई गई राज्य सरकार, केंद्र सरकार और पंचायती राज, इनके नियमों का पालना करना पड़ता है और इनके नियमों के तहत रहना होता है। ठीक है, नीतियों को फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। तो भारत एक संघवाद है, भारत का संविधान संघवादी है, फेडरलिज्म है, यानी यहाँ पे ताकत का, सत्ता का बंटवारा तीन स्तर पर किया गया है और सभी तीनों हिस्से एक दूसरे के सत्ता के मिसयूज़ को, दुरुपयोग को रोकते हैं। तो यहीं तक था बच्चा आज हमारा चैप्टर। अब आने वाले जो कुछ और बिंदु है, दो तीन चार पाँच, चार पाँच बिंदु और है, वो अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। अगली क्लास में हमारा चैप्टर समाप्त हो जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेगुलर पढ़ते रहिए। Thank you, have a nice day.